जब इंसान की किड्निये खड़ाब हो जाती हैं तो हमारे शरीर से तरह तरह की गंदगिया नहीं निकाल पाती तरह तरह की चीज़ें खाने से हमारे खून में तरह तरह की मिनरस से कठा होते जाते हैं और हमारी केड्निया इम मिनरल्स को खूल से फिल्टर करकर यूरीन के दोरा बाहर निकाल देती हैं पर अगर केड्निया ऐसा ना कर पाएं तो इम मिनरल्स हमारे शरीर में कट़ा होते जाते हैं और हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों में अलग-अलग तरीके की प्राब्लम्स करते रहते हैं इसलिए किड्नी के बिमारी के दर हमें पूरा ध्यान रखना होता है कि हम क्या खा रहे हैं और हम क्या पी रहे हैं क्योंकि आप जो चीज जितनी quantity में खाएंगे उतना ही सुनशित होता जाएगा कि उस तरीके का mineral कठा होता जा रहा है इसलिए किड्नी के patient को पुरे दिन की meal में ये ध्यान रखना होता है कि वो क्या खा रहे हैं और दिन का सबसे जरूरी खाने का समय होता है नास्ता एक किड्नी के patient के दिमाब में ये जूरूराता है कि वो अपने नास्ते में क्या का चीज खा सकते हैं और एक ऐसी ही चीज जिससे ज़्यादा तर लोग अपने नास्ते का हिस्सा बना लेते हैं वो है oats आजकल oats बहुत ज़्यादा चल रहे हैं जारता लोगों ने अपने lifestyle को healthy बनाने के लिए oats खाना चलू कर दिया है वैसे तो market में हर brand के oats आते हैं और कई तिर्गे के flavor के भी होते हैं पर चली जानते हैं कि क्या आप किड्नी के बिमारी के दरान oats खा सकते हैं तो दोस्तों oats खाने से एक किड्नी के patient में काफी फायदा होते हैं सबसे पहली चीज तो यह कि oats खाने से आपका high cholesterol level धीरे-धीरे कम होता जाता है अगर आपका cholesterol control में रहेगा तो आपको दिल की बिमारीया नहीं होगी दूसरा फायदा जो आपको oats करती हैं वो यह कि वो आपका blood sugar level धीरे-धीरे कम कर देती है और आपका weight lose करने में भी आपकी मदद करती है आपको यह तो पता ही होगा high blood sugar level यानि कि diabetes किड्नी की बिमारी होने का सबसे बड़ा काराण है मोटा पा होने से शेरी में तरह तरह की बिमारीया घर कर जाती है तो किड्नी की बिमारी के दौरान और weight को भी control करकर oats का फायदा उठा सकते हैं तीसरा फायदा जो oats आपके लिए करती है को constipation नहीं होता जब आपको किड्नी की बिमारीया हो रखी है जिससे आपके शेरी में constipation बना रहता है oats में बहुत ही जादा मातर में fiber होते हैं और ऐसी चीज़े होती है जो आपके शेरी में constipation नहीं होने देती आप सुबह उठकर fresh ही महसूस करेंगे oats खाने से जो चौती चीज़ होती है वो यह कि आपका blood श्चा होता जाता है blood circulation अच्छा होने से खून का प्रभाव अच्छा बना रहता है आपकी नसे अच्छी बनी रहती है और आपकी kidney में जाने वाले खून की नसे भी strong बनी रहती है जिससे आपकी kidney और अच्छे से खून को filter कर पाती है यहनि कि oats खाने के फायदे तो बहुत हैं पर आपको कुछ चीज़े oats खाते वक्त ध्यान में रखने पड़ेंगी पहली चीज़ तो यह कि बाहर से oats के packet खरते वक्त यह चेक कर लें कि उसमें अलग से preservative और additive कितनी मातरा में डाले गए हैं अगर उसमें अलग से nutrition डाले गए हैं जैसे कि potassium, phosphorus और sodium तो आपको यह चीज़ भी ध्यान रखनी है कोई भी oats का packet खरिदें से पहले उसका packet ज़रूर पढ़ें और ऐसा ही oats खरिदें जिसमें अलग से additive बहुती कम मातरा में डाले गए हो या फिर डाल ले ही ना गए हो कुछ kidney के patient जिनके शेरी में phosphorus की मातरा बहुत ज़्यादा हो जाती है पर सिर्फ oats से कुछ नहीं होगा आपको ज़र्द पढ़ेगी कर्मा अरवेदा के expert doctors की यहां डॉक्टर पुनी धवन डेली ने जाने कितने ही patient हो की kidney की बिमारिया ठीक कर दिखाते हैं आचाहे वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा इस वीडियो को लाइक, शेयर, तो को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अगले वीडियो में healthy रहें, खुश रहें हमारे फोन नंबर्स हैं 098-7171-2050, 011-4264-4274 हमारी email ID है doctor at karmaayurveda.com अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website www.karmaayurveda.com पर log on भी कर सकते हैं